Hello students, welcome to Real Concept. आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं लिमिट का तीसरा पार्ट, जिसमें हम लोग आज देखेंगे इंपॉर्टेंट थियरम्स, यानी कि जो आप में फंडामेंटल थियरम्स आपको गिवन है उसमें लगभग सात से आठ फंडामेंटल थियरम है, ठीक है। उसके बारे में आज देखेंगे प्रॉपरली और देखेंगे कि ये किस तरीके से यूज़ होता है और इसके बारे में सारी चीज़ें आज जानेंगे, ठीक है। और इसके बाद हम लोग जो जिसका इसका वीडियो बनाएंगे उसमें होगा इसके ढेर सारे क्वेश्चंस होंगे, क्योंकि वो, वो इस पे बेस्ड जितने भी क्वेश्चंस आते हैं वो आपको ऑलरेडी मिल जाएंगे, ठीक है। तो चलो, पहला थियरम क्या कहता है। पहला थियरम कह रहा है कि अगर मान लो, पहले एक काम करते हैं, इसको लेट करते हैं कि इसमें थियरम को अगर लेंगे तो मान लो कि किसी पर्टिकुलर दो से लेंगे ना। चलो आ जाओ, पहले लेट करते हैं। लेट क्या करते हैं, लेट एफ ऑफ एक्स कोई फंक्शन है, ठीक है, और इसका वैल्यू है एल, एंड कोई दूसरा फंक्शन है जी ऑफ एक्स, ठीक, क्या है जी ऑफ एक्स, इसका वैल्यू है एम, ठीक। ये तो हो गए हमारे दो फंक्शन, एक है एफ एक्स और एक है जी एक्स। इसका वैल्यू है एल और इसका वैल्यू है एम, ठीक है। इनपुट हमने दिया एक्स, निकला एम एल, और उसके बाद इधर एक्स दिया और वो निकला एम, ठीक है, यानी कि दोनों के वैल्यू अलग-अलग हैं। तो अब अगर हम बात करेंगे तो इसमें क्या कर सकते हैं बताओ। इसका सबसे पहला काम तो यही होगा कि अगर इन दोनों फंक्शन को जोड़ दिया जाए, ठीक। थियरम यही कहता है कि अगर सबसे पहले क्या किया जाए, सबसे पहला काम अगर इनको इन फंक्शंस को जोड़ दिया जाए तो फर्स्ट वन इज, और यहाँ पर भी लिमिट होगा, राइट, तो लिमिट होगा तो लिमिट लगा के आगे काम बढ़ाएंगे। तो limit x tends to a, मतलब पर्टिकुलर पॉइंट को लेके चलते हैं, ठीक है। चलो ठीक है, तो ये हो गया हमारा limit x tends to a, ठीक, x tends to ए। अगर मान लो f x plus minus g of x, ठीक, अगर ये आपको गिवन है, ठीक, तो आप अगर इसको सॉल्व करेंगे बहुत अच्छे तरीके से तो कैसे करोगे, क्या करना है, दोनों का लिमिट ले लो, ठीक है। क्या होगा, ये हो गया limit x tends to a, फिर उसके बाद एफ ऑफ एक्स, राइट, फिर प्लस माइनस, ये हो गया limit x tends to a और ये हो गया हमारा जी ऑफ एक्स, ठीक। इसका वैल्यू क्या आ जाएगा, ये अलग-अलग हो गया, तो इसका मतलब है कि इसका वैल्यू हम रख देते हैं डायरेक्टली, ठीक है। हम लोग ऑलरेडी यहाँ पर क्या लेके चल रहे हैं, limit x tends to a, यहाँ पर भी लिमिट हमारा क्या है, यहाँ पर भी हम क्या यहाँ पर भी लेके चल रहे हैं limit x x tends to a, ठीक। तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, इसका वैल्यू हो जाएगा एल प्लस माइनस एम, ठीक। ये पहला थियरम कहता है आपका, क्या कह रहा है कि अगर मान लो कोई दो फंक्शन है, ठीक है, ये हमारा limit x tends to a, कोई पर्टिकुलर ए पॉइंट लेके चल रहे हैं, ठीक है, और उसमें हम दो फंक्शन यूज़ कर रहे हैं जिसका इनपुट तो लगभग सेम ही है और आउटपुट अलग अलग आ रहा है, ठीक है। तो अब इसमें अगर इन दोनों फंक्शंस को ऐड कर दिया जाए, ठीक है, अगर यहाँ एक्स का वैल्यू कुछ भी हो सकता था, तो इन दोनों को ऐड कर दिया जाए या, या डिवाइड कर दिया, मतलब it means, uh, subtract कर दिया जाए, तो इनका वैल्यू क्या आने वाला है, डायरेक्टली कुछ ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका फर्स्ट थियरम। इसके बारे में कुछ ज़्यादा सोचना नहीं है स्टूडेंट्स, बस जैसे आपको मिल रहा है बस उसको बस ध्यान से देखते रहो और कुछ नहीं, ठीक है। और हाँ, पेन पेपर लेके बैठ जाओ आराम से, ताकि आप लोग प्रॉपरली नोट्स बना सको इसके बारे में, ठीक है। तो चलो नेक्स्ट क्लास, ओ सॉरी नेक्स्ट देखते हैं क्या है हमारा एक्स टेंड्स टू ए। अब इसमें क्या करना था, अभी प्लस माइनस किए थे तो एक काम करते हैं मल्टीप्लाई करते हैं, क्या हो जाएगा f of x multiplied by g of x, ठीक, ये हो गया। अगर हम इसकी बात करें तो हमारा वही होगा जो अभी तक हुआ है, क्या होगा मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो दोनों को अलग अलग मल्टीप्लाई कर लो। ये हो गया limit x tends to a, ये हो गया f of x multiplied by limit x tends to a, ये हो गया जी ऑफ एक्स, ठीक, जी ऑफ एक्स, इसका वैल्यू क्या हो जाएगा एल इंटू एम, ठीक। तो ये हो गया सेकेंड। अब थर्ड की बात करें, थर्ड की बात करें तो थर्ड क्या कहलाता है, अभी तक हम लोगों ने मल्टीप्लाई किया था, अगर हम डिवाइड करें तो क्या होगा, चलो डिवाइड करके भी देख लेते हैं, ठीक है। तो ये हो गया limit x tends to a f of x divided by g of x, ठीक। ऐसे करें तो क्या होगा, ये हो गया limit x tends to a, ये हो गया हमारा f of x divided by, ये हो गया limit x tends to a, ये हो गया जी ऑफ एक्स, ठीक। चलो अब इसको अगर सॉल्व करें तो ये हो जाएगा एल डिवाइडेड बाई एम, ठीक। तो ये हो गया आपका वैल्यू, यानी कि आपको कोई फंक्शन गिवन होगा स्टूडेंट्स, क्वेश्चन अगर इस पे बेस्ड पूछेगा तो कोई फंक्शन गिवन होगा, अगर उनके बीच में कोई ऐसा रिलेशन दिख रहा है, ठीक है, तो आप उसको क्या करोगे, डायरेक्टली मल्टीप्लाई कर दोगे, उनके वैल्यू, उनका वैल्यू भी डायरेक्टली मल्टीप्लाई होके ही आएगा। इसके कहने का मतलब बेसिकली यही है, ठीक है। तो चलो तो अब आगे बात करते हैं इसके बारे में, ठीक है। लेकिन डिवाइड, डिवाइड में एक रिस्ट्रिक्शन है स्टूडेंट्स, रिस्ट्रिक्शन क्या है इसके बारे में बात करते हैं। जहां इसमें लिखते हैं where m is not equal to zero यानी कि जी एम जो है हमारा वो ज़ीरो नहीं होगा, ठीक है, ज़ीरो के बराबर नहीं होगा। या फिर ऐसे कह सकते हो कि हमारा जो ये वाला पोर्शन है, यानी कि limit limit x tends to a g of x जो वैल्यू है, ये भी हमारा क्या नॉट इक्वल टू ज़ीरो है। समझ रहे हो? तो बस ये आपके रेस्ट्रिक्शंस है कि इसमें ये क्या नहीं होगा कि ये जो m है या फिर ये वाला वैल्यू ये हमारा क्या नहीं होगा, ये वाला फंक्शन या फिर ये वाला वैल्यू ये ज़ीरो के बराबर नहीं होगा कुल मिला के, ठीक है। अगर ज़ीरो रख देते हो, अदरवाइज अदरवाइज अगर आप ज़ीरो रख देते हो, मतलब अगर आप ज़ीरो रख देते हो तो सारा वैल्यू क्या हो जाएगा, इनवैलिड, राइट? क्योंकि डिनोमिनेटर में ज़ीरो अगर आपका आ गया तो क्या हो जाएगा, इनडिटर्मिनेट। तो ठीक है, तो अब आगे बढ़ते हैं। I think समझ में आ गया होगा। चलो अब बात करते हैं नेक्स्ट की। तो नेक्स्ट क्या कहता है हमारा, ध्यान से देखना। चौथे की बात करते हैं। अभी तक हम लोगों ने क्या किया, डिवाइड किया है, ठीक है। तो अब एक काम ऐसा करते हैं कि हम किसी पर्टिकुलर फंक्शन में हम पर्टिकुलर कांस्टेंट से हम मल्टीप्लाई करके देखते हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, इधर देखो ध्यान से, अगर मान लो आपके पास गिवन है limit x tends to a और मान लो यहाँ कोई पर्टिकुलर के कांस्टेंट है और ये हो गया हमारा एफ ऑफ एक्स, ठीक। इसका यूज बहुत ज़्यादा होता है स्टूडेंट्स, पहले हम बता दें कि इसके बारे में क्या है। तो देखो ये कांस्टेंट है, ठीक है, एफ ऑफ एक्स। चलो अब अगर हम इसके बारे में लिखें तो इस ये थियरम क्या कहती है कि ये जो कांस्टेंट है उसको हम बेसिकली बाहर ले लेते हैं। क्या करते हैं, बाहर ले लेते हैं। फिर उसके बाद limit x tends to a, ये हो गया हमारा एफ ऑफ एक्स, ठीक, ये हो गया के इंटू एल। इसका मतलब समझ में आया स्टूडेंट्स, यानी कि जो हमारा के है यानी कांस्टेंट है वो यहाँ पर तो आपके यहाँ लिमिट के बाद रहेगा, लेकिन जब भी हम लोग सॉल्व करना अगर आगे स्टार्ट करेंगे तो वहाँ क्या करेंगे, इस कांस्टेंट को हम लोग बाहर ले लेंगे, ठीक है। तो ये होगा लिमिट का एक प्रॉपर्टी एक तरीके से, ठीक है। तो चलो अब पांचवें की बात करते हैं। पांचवा क्या है, पांचवें के बारे में बात करें तो अगर मान लो यही जो एक फंक्शन है, एक फंक्शन के ऊपर दूसरा फंक्शन अगर पावर में आ जाए तो क्या करोगे, तो आ जाओ देखते हैं। अगर कोई एक फंक्शन है, क्या है, limit x tends to a, ठीक, ये हो गया एफ ऑफ एक्स। अगर इसी के होल पावर हमारा क्या आ जाए, जी ऑफ एक्स, तो क्या करोगे स्टूडेंट्स, क्या होगा, बस कुछ और नहीं, इसमें भी लिमिट, इसको भी थोड़ा एक्सपेंड एक्सपेंड करके देखते हैं। ये हो जाएगा हमारा क्या, ये हो जाएगा limit x tends to a, ये हो जाएगा एफ ऑफ एक्स, ठीक। फिर इसके होल पावर में क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा limit x tends to a, ये हो गया जी ऑफ एक्स। समझ में आ रहा है स्टूडेंट्स? अगर पर्टिकुलर के पावर में ये कोई फंक्शन लग गया तो इसमें भी लिमिट लेके आराम से सॉल्व करके फिर उसके बाद क्या करेंगे हम लोग, अब इसका वैल्यू पुट कर देंगे। ये हो गया एल और उसके पावर एम, ठीक। अब यहाँ पर भी रिस्ट्रिक्शंस हैं। यहाँ पर रिस्ट्रिक्शन क्या है स्टूडेंट्स, यहाँ पर रिस्ट्रिक्शन ये है कि ये जो हमारा एफ एक्स है, ये जो हमारा एफ एक्स है, इसका इसका इस पर्टिकुलर वैल्यू का फॉर एग्जांपल यहाँ लिख दे रहे हैं हम, वेयर ये जो हमारा limit x tends to a है और इसके बाद ये जो फंक्शन है हमारा एफ एक्स, इसका वैल्यू हमेशा ज़ीरो से बड़ा होना चाहिए। क्या होना चाहिए? ज़ीरो से बड़ा होना चाहिए, ये इसकी रिस्ट्रिक्शंस कहती है। चलो यहाँ तक तो समझ में आ गया होगा, क्योंकि ज़ीरो से अगर छोटा होगा तो समझ लो आप, यहाँ पर गड़बड़ी हो सकती है, ठीक है, क्योंकि माइनस में जाएगा, ठीक। तो चलो अब इसके बारे में बात करते हैं और भी इसके बारे में और क्या, पांचवा ये हो गया, छठा हमारा। छठा क्या है? छठा कह रहा है कि अगर हम लिमिट को ही फॉर एग्जांपल जैसे आपका कोई फंक्शन है, अगर उसमें लॉग ले लें, क्या करें, फंक्शन में अगर हम लॉग ले लें, फंक्शन में लॉग ले लें तो क्या होगा, ये हो गया हमारा limit x tends to a log f of x. अब क्या होगा स्टूडेंट्स, हमने लॉग ले लिया अंदर, अब लॉग ले लिया तो जैसे कि हम लोगों ने कांस्टेंट में किया था, क्या करना था, हमने अंदर कांस्टेंट लिया था, अब इसको एक काम करते हैं बाहर लेके आते हैं, क्योंकि हम लोग जब लिमिट का प्रॉपर्टी हम लोग सॉल्व करेंगे, पहली बात तो लिमिट हम लोग सॉल्व करेंगे, क्योंकि पहले लॉग तो लगा नहीं सकते, ठीक है, पहले लॉग लगा नहीं सकते, तो एक काम करते हैं इसको लॉग क्या करते हैं बाहर ले लेते हैं। ये हो गया हमारा लॉग, ठीक, ये हो गया हमारा फिर क्या limit x tends to a और फिर हो गया एफ ऑफ एक्स। अब हम इसको सॉल्व करने के बाद स्टूडेंट्स क्या करेंगे, इसको सॉल्व करने के बाद तब हम लॉग की प्रॉपर्टी यूज़ कर सकते हैं। तो बेसिकली हम इसको क्या लिख सकते हैं, लॉग एल, ठीक, I think समझ में आया होगा। जहाँ कि हमारा एल जो है, यहाँ पर भी एक ही रिस्ट्रिक्शंस है, क्या है, जहाँ कि हमारा एल जो है ग्रेटर होना चाहिए किससे, ज़ीरो से, ठीक, समझ में आ गया होगा। चलो तो अब एक और देखते हैं जो कि हमारा सातवां है, ठीक है। सातवां क्या कहता है, अगर मान लो लिमिट में हम कोई पर्टिकुलर, जैसे कि अगर ये जो फंक्शन है हमारा वो पर्टिकुलर कांस्टेंट, जैसे कि आपका ये कह दे कि ई के पावर, हम कह दे कि ये limit x tends to a, अगर e के पावर में हम क्या करें, एफ ऑफ एक्स ले लें तो क्या होगा, अगर इस तरीके से ले लें तो क्या होगा, कुछ नहीं, इस लिमिट को ऊपर ले जाओ, इस लिमिट को ऊपर लेके जाओ, तो ये हो गया e के पावर में limit x tends to a हो गया e के पावर, सॉरी e के पावर में क्या हो गया, एफ ऑफ एक्स, ठीक। ये e के पावर में चल रहा है, e के पावर में हमें पता है जब ये चल रहा है तो अब क्या कर सकते हैं, इसे डायरेक्टली e के पावर एल लिख सकते हैं, क्योंकि इसका वैल्यू क्या है, एल है, ठीक। I think समझ में आ गया होगा क्या करना है, कुछ बस इस तरीके से आएगा, ठीक है। और भी देखते हैं इसमें है कि नहीं। तो स्टूडेंट्स एक और लास्ट इसका थियरम है, तो इसके बारे में, उसके बारे में भी बात कर ले रहे हैं। ये जितने भी थियरम्स हैं आप लोग बस नोट करते चलो साथ के साथ, समझ लो थोड़ा सा कि हाँ इसमें क्या है, क्या हो रहा है इसके बाद, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें जहाँ लगेंगी मैं बताऊँगा आपको, ठीक है। और मैक्सिमम देखो ये सारी, सारे प्रॉपर्टीज़ हमेशा एक साथ नहीं लगेंगे, ठीक है, समझ रहे हो आपको। तो कुछ ही प्रॉपर्टीज़ ऐसे हैं जो आपके एग्जाम, एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उनके बारे में भी बताऊंगा, ठीक है। तो चलो ये हो गया हमारा लास्ट और आखिरी इंपॉर्टेंट थ्योरम। वो क्या है, अगर मान लो किसी फंक्शन के ऊपर हम कोई कांस्टेंट यानी रे-, रेशनल नंबर अगर कोई, अ, पावर में ले लेते हैं तो क्या होगा, ये होगा limit x tends to a, ये हो गया एफ ऑफ एक्स, ठीक। अगर इसके होल पावर में पी बाई क्यू ले लिया जाए, अगर इसके पावर में पी बाई क्यू ले, क्यू ले लिया जाए, यानी कि कोई रेशनल नंबर कोई, अ, ले लिया जाए पावर में, तो कैसे सॉल्व होगा। क्या करना है इसका, पहले क्या करना है, वैल्यू निकालना है, बिल्कुल। तो एक काम करना है, ये पहले इसके पावर में है ना, तो एक काम करते हैं, ये हो गया limit x tends to a, ये हो गया एफ ऑफ एक्स। अब इसके पावर में लगा के क्या करना है, पी बाई क्यू कर देना है, ठीक। अब हमें इसके पावर में, अब इसका वैल्यू क्या निकल के आएगा, इसका वैल्यू हमें पता है क्या है, एल है, एल के पावर में क्या हो जाएगा, पी बाई क्यू। समझ में आ रहा है स्टूडेंट्स? तो बस यही कुछ इंपॉर्टेंट थे, ठीक है। और अब हम बात करते हैं कुछ और भी इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स के बारे में बात करते हैं, स्टैंडर्ड लिमिट्स के बारे में बात करते हैं। तो ये सारे फार्मूले एक तरीके से, ये एक पर्टिकुलर वीडियो है जी जिसमें मैं सारे फार्मूले से आपको अवगत करा दूंगा, ठीक है। तो आप लोग देखना प्रॉपरली, ठीक है, आराम से देखना और सारे साथ के साथ नोट भी करते चलो तो ज़्यादा बेनिफिट होगा, क्योंकि इसमें और क्या समझ में आने वाला है मैं बताऊंगा, ठीक है। कौन सा इंपॉर्टेंट है कौन सा नहीं इंपॉर्टेंट है ये भी बताऊंगा, तो इसमें देखते रहना। और कौन सा सबसे ज़्यादा आपके एग्जाम में यूज़ हुआ है ज़्यादातर, ठीक है, तो उसके भी बारे में बात करूंगा, ठीक। तो क्या है हमारा स्टैंडर्ड लिमिट्स, ये हो गया पहला।
टॉपिक, ठीक है। तो अब हम अगर बात करें इसमें कि स्टैंडर्ड लिमिट्स की, तो पहले हम एक काम करते हैं, पहले ट्रिगोनोमेट्रिकल फंक्शन लेते हैं, ठीक है। तो उसके बारे में बात करते हैं। ट्रिगोनोमेट्रिकल अगर हम फंक्शन लेंगे तो उसमें अगर हम पहले की बात करें तो सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला स्टूडेंट, सबसे बढ़िया वो है हमारा क्या, limit x tends to zero, ये हो गया हमारा क्या, sine x divided by x. इसका वैल्यू स्टूडेंट्स हमेशा एक आता है, ठीक, इसका वैल्यू हमेशा एक आता है और ये सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला है, यानी कि सबसे इम्पोर्टेंट है, समझ रहे हो। अब हम सेकंड की बात करें, अब इसमें से दो तीन वैल्यू हैं स्टूडेंट्स जिनकी वैल्यू हम सीधे सीधे लिखें तो सबका वैल्यू क्या आने वाला है, एक ही आने वाला है। मैं बताता हूँ कौन कौन से। पहला हो गया, ठीक है। अब हम लिखें limit x tends to zero, ये हो गया। अगर जैसे कि ये साइन एक्स है तो यहाँ पर sine inverse x divided by x, इसका वैल्यू भी एक ही आएगा, समझ रहे हो, इसका भी वैल्यू एक ही आएगा। तो अब और कितने हैं, तीसरे की बात करते हैं। तीसरा हमारा है टेन, यानी कि limit x tends to zero tan x divided by x is equal to one, ये भी है, ठीक। अब हम बात करें चौथे की, तो चौथा हमारा क्या है, उसी का इनवर्स, टेन का इनवर्स, ये हो गया limit x tends to zero tan inverse x divided by x is equal to one. यानी कि ये चार ऐसे लिमिट्स हैं स्टूडेंट्स जिसका वैल्यू एक ही आने वाला है, ठीक है। कहीं भी आप ऐसे फॉर्मेशन को देखें तो सीधे सीधे आंसर मार देना है, ठीक है। बेसिकली ऐसे क्वेश्चंस तो एक नंबर में ज़्यादातर पूछ लेते हैं। अगर मान लो ऐसे फार्मूले रख दिए और फिर उसके बाद डायरेक्टली पूछेगा इसका वैल्यू क्या है, ठीक है, तो दस नंबर में जानते हो आता है, एक एक नंबर का आता है, तो उसमें जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं कुछ ऐसे टाइप के बनते हैं एक एक नंबर के, ठीक है, सीधे देखते बराबर आंसर लगाना है बस और कुछ नहीं, ठीक। तो अब हम आगे बात करेंगे इसके और भी और भी अच्छे अच्छे स्टैंडर्ड्स के लिमिट्स के बारे में बात करेंगे। तो अब बात करते हैं पांचवे का। पांचवा क्या है, पांचवा ये है स्टूडेंट्स कि limit x tends to zero, अगर मान लो साइन एन एक्स है, यानी कि जो यहाँ पर x था और यहाँ पर एन एक्स है, तो इसका वैल्यू क्या होगा, डिवाइडेड बाई एक्स, ठीक है। इसका वैल्यू स्टूडेंट्स कुछ और नहीं, अगर हम इस एन को क्या करें, बाहर ले लें तो क्या होगा, सीधे सीधे हमारा वैल्यू आ जाएगा एन, ठीक है, क्योंकि इस फिर इस पर्टिकुलर वैल्यू का पर्टिकुलर फंक्शन का वैल्यू क्या हो जाएगा, एक आ जाएगा, तो एन जो है उसके मल्टीप्लाई में आ जाएगा, तो सीधे सीधे वैल्यू क्या आ जाएगा, एक, ठीक। यहाँ तक तो समझ में आ रहा होगा। अब इसके बारे में बात करते हैं कहाँ, अब इसके बारे में बात करते हैं एक बढ़िया सा, वो है हमारा कौन सा, कॉस का। अगर limit x tends to infinite की बात करते हैं, x tends to infinite, ये हो गया हमारा cos x divided by x, इसका वैल्यू स्टूडेंट्स ज़ीरो होगा। समझ रहे हो आप, इसका वैल्यू हमेशा ज़ीरो आएगा। कैसे, अगर मान लो इसका हमेशा जानते हो कि x tends to infinite यहाँ आ गया, यहाँ डिवाइड बाई में इनफाइनाइट आएगा, और डिवाइड बाई में हमें पता है कि इनफाइनाइट जैसे ही आता है वो हमारा वैल्यू सीधे सीधे ज़ीरो आ जाता है। ये एकदम बेसिक Concept है स्टूडेंट्स, आपको बस इतना याद रखना है, ठीक है, बस ध्यान रखना है। इस ये याद तरीके, याद करने का एक तरीके से बहुत अच्छा तरीका है कि क्या होगा, इसका लिमिट सीधे पुट कर दो, क्या आ जाएगा, सीधे ज़ीरो आ जाएगा। यहाँ पर भी कुछ ऐसे ही आएगा, ठीक, हर जगह लगभग लगभग ऐसे ही आएगा, लेकिन इसको प्रूव करने का तरीका अलग होता है। हालांकि हम लोग इसके प्रूव नहीं, प्रूव नहीं देखेंगे क्योंकि यहाँ पर हमें केवल नीड है, इसकी ज़रूरत है केवल वहाँ तक जहाँ हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो प्रूव तो अभी नहीं क्योंकि टाइम अपने पास है भी नहीं, ठीक है, थोड़ा कम टाइम है, तो इसके बारे में भी बात करेंगे बाद में। तो अभी क्या करते हैं, अभी केवल हम देखते हैं इसके बारे में, ठीक है। तो और भी बात करें, अगर यहाँ पर लिमिट के जो है हमारा एक्स टेंड्स टू इनफाइनाइट है, अगर यहाँ पर sine sine x divided by x कर दिया जाए तो क्या होगा, यहाँ पर अगर हमारा साइन हो जाए, कौन सा, ये सेवेंथ नंबर है ना, हम्म, limit x tends to infinite, अगर यहीं पर हम sine x divided by x कर दें तो भी स्टूडेंट्स आंसर ज़ीरो आएगा। जैसे कि मैंने बताया, अगर डिवाइड डिनोमिनेटर में अगर इनफाइनाइट आता है तो वैल्यू ज़ीरो होती है, ठीक है। तो बस अब ये हो गए हमारे कुछ इंपॉर्टेंट रिजल्ट, और भी और भी हैं, ठीक है, तो उसके बारे में बात कर ले रहे हैं। एक ट्रिगोनोमेट्री का एक लास्ट वाला है, देखते हैं। ये हमारा हो गया आठवां। आठवां क्या कह रहा है, अगर मान लो इसी में साइन का एक्स का मल्टीप्लाई है, ठीक है, क्या है इस तरीके से limit x tends to zero, अगर x sine one upon x कर दिया जाए, यहाँ पर x sine one upon x कर दिया जाए तो इसका वैल्यू स्टूडेंट्स कहीं भी आप ये देखना तो इसका वैल्यू सीधे सीधे जीरो मार, जो ऑड दिखता है ना काफ़ी ऑड लग रहा है, तो इसका वैल्यू सीधे सीधे जीरो मार देना, ठीक है, तो इसमें टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। चलो ये तो है आपके ट्रिगोनोमेट्रिकल फंक्शंस। अब बात करेंगे इससे भी बढ़िया बढ़िया वाले जो हम लोग यूज़ करेंगे बेसिकली और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ों को देखेंगे, ठीक है। चलो अब बहुत ही बेहतरीन स्टैंडर्ड लिमिट्स आएंगे स्टूडेंट्स, जहां हम लोग बेसिकली इसको यूज़ करते हैं और फ-, जब हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो उसमें सबसे इम्पोर्टेंट वाला क्या होता है हम देखते हैं। इसमें सबसे इम्पोर्टेंट स्टूडेंट्स क्या होता है, ये है हमारा, अगर limit x tends to a लिखा रहे, ठीक है, और फिर उसके बाद इसका अगर मान लो यहाँ पर कोई फंक्शन x की पावर n माइनस ए की power n divided by x minus a लिखा रहे, तो इसका रिजल्ट कुछ और नहीं होगा, ये होगा स्टूडेंट्स n, पहले क्या करना है, पावर को उठा के सामने ले आना है, n लिखे दिए, फिर उसके बाद a, a whole power n minus one, ये इसका रिजल्ट हो गया। ये समझ लो एक तरीके से आपको पूरे क्वेश्चन का डायरेक्ट आंसर दे दे रहा है, ठीक है। तो बस वही करना है आपको, कुछ रिजल्ट्स रटने हैं, रटने हैं और फिर उसके बाद आप लोग सॉल्व करना है अच्छे से, ठीक है। मैं बताऊंगा कैसे सॉल्व करना है। सेकंड की बात करें तो सेकंड रिजल्ट ये भी अच्छा है, limit x tends to zero a की पावर x माइनस वन, ये होल के पावर माइनस वन है, ठीक, उसके बाद डिवाइडेड बाई एक्स। अगर इसके वैल्यू की बात करें स्टूडेंट्स, इसका वैल्यू एक आता है हमेशा, ठीक। अब हम बात करेंगे अगर ए की, यहाँ e की पावर x है, अगर हम a की पावर x की बात करें तो क्या होगा। थर्ड, अगर limit x tends to zero, अगर a की power x minus one upon x है तो इसका वैल्यू क्या होगा। इसका वैल्यू होगा स्टूडेंट्स लॉग बेस ई और a, ठीक है, यहाँ पर लॉग a बेस ई, ठीक है, ये है, और जहाँ पर जो हमारा a है वो हमेशा ज़्यादा होगा ज़ीरो से, हमेशा याद रखना a जो है हमारा ज़ीरो से हमेशा ज़्यादा होगा, ठीक। अब बात करते हैं फोर्थ की। फोर्थ वन इज हमारा, अगर मान लो ए एक्स, ए की a to the power limit x tends to zero, अगर a to the power x minus b to the power x divided by x है तो इसका, इसका वैल्यू क्या होगा, इसका वैल्यू क्या होगा स्टूडेंट्स, यहाँ पर देखना ध्यान से, ये हो जाएगा log a divided by b base e। यानी कि आपको कुछ समझ में आ रहा है स्टूडेंट्स, जहाँ हम लोग ए की पावर एक्स की बात कर रहे हैं वहाँ पर हमेशा लॉग आ रहा है, यहाँ पर भी लॉग है, ठीक है, यहाँ पर भी लॉग है क्योंकि यहाँ पर ए की पावर एक्स है, ठीक है। तो अब हम बात करें नेक्स्ट की, हमेशा यही याद कर, याद रखना बॉस, और कुछ नहीं, आपको जब क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो ये सारी चीज़ें ऑटोमेटिकली याद आ जाएंगी, ठीक है। कैसे आएंगी मैं बताऊंगा, बस यूज़ करना सीख लो, अभी यूज़ कर लोगे तो बाद में दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। चलो और क्या है भाई, हाँ ये है हमारा limit x tends to zero log base e, ये हो गया one plus x divided by x. Students इसका जो है सबसे ज़्यादा यूज़ होता है, ठीक है, एक ये है और दूसरा ये है, ये दो ऐसे हैं जिनका यूज़ सबसे ज़्यादा होता है आज के समय में, ठीक है, कि इसका यूज़ सबसे ज़्यादा क्वेश्चन में पूछा गया है हमेशा से, और हाँ बस यही दो हैं, ठीक है। और फिर उसके बाद इसका वैल्यू जानते हो क्या होता है स्टूडेंट्स, इसका वैल्यू होता है एक। जब एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो कुछ इस फॉर्म, फॉर्मेट में हम लेके आएंगे, मतलब कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिनको हम सॉल्व करके इस फॉर्मेट में कन्वर्ट करके तब जाके हम इसका आंसर एक लाते हैं, ठीक है। इसका जब भी यूज़ आएगा हम बताएंगे कैसे आएगा। चलो नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट ये है कि limit x tends to infinite log x divided by x की पावर m। अगर इसकी बात करें तो इसका वैल्यू स्टूडेंट्स ज़ीरो आएगा, काफ़ी ऑड लग रहा है इसलिए। <laughs> चलो ये हो गया। यहाँ पर जो m है इसके रिस्ट्रिक्शंस ये है कि ये हमेशा ज़ीरो से बड़ा होगा, ठीक है। और नेक्स्ट की बात करते हैं, नेक्स्ट क्या है हमारा, नेक्स्ट ये है students log sorry limit x tends to, अगर ज़ीरो की बात करें तो ये हो गया log base a one plus x divided by, अगर x की बात करें यानी कि ये वाला फंक्शन इसकी बात करें तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, इसका वैल्यू हो जाएगा लॉग ई बेस ए। समझ रहे हो? तो ये कुछ है और भी है, तो इसको पहले हटा लेते हैं तब बात करते हैं उन पे।
चलो अब नेक्स्ट की बात करते हैं। ठीक, नेक्स्ट क्या है हमारा? नेक्स्ट ये कह रहा है कि limit x tends to zero one plus x की power n x to the power n minus one divided by x, इसका वैल्यू डायरेक्टली आएगा आंसर एन। ठीक है, ये सारे फार्मूले आपके बुक में ऑलरेडी गिवन होंगे, आप यहाँ से, यहाँ से भी नोट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक, चलो limit x tends to zero one plus x की पावर वन बाई एक्स, इसका वैल्यू स्टूडेंट्स ई होगा। हालांकि इन सारे, इन सारे फार्मूलों का यूज़ नहीं हो, होगा आपके क्वेश्चन में, क्योंकि इतने भी हाई लेवल के क्वेश्चंस नहीं पूछते, और ये सारे फार्मूले ज़्यादातर यूज़ होते हैं जब आईआईटी और जे, जे डबल ई की हम लोग तैयारी करेंगे वहाँ पे। ठीक है, तो हम लोगों को उसकी तैयारी करनी नहीं है, फिलहाल एग्ज़ाम पे फोकस करना है हमें। ठीक है, तो ये हो गया हमारा नाइन्थ। नाइन्थ क्या कह रहा है? Limit x tends to infinite, अगर ये कह दे कि one plus one upon x का लिमिट लेना है और इसके होल पावर में एक्स हो तो इसका भी वैल्यू ई आएगा, ई ही आएगा, समझ रहे हो? यानी कि जहाँ वन पावर, अ, मतलब पावर में अगर एक्स या फिर वन अपॉन एक्स इस टाइप के कुछ आ जाते हैं तो वहाँ पर सीधे सीधे आंसर लगा, लगा देना ई, समझ रहे हो? अब सेकंड की बात करते हैं, नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट क्या है हमारा? सेम वही है, इसी तरीके से limit x tends to infinite one plus a divided by x की पावर ई, सॉरी एक्स। ठीक, तो अब इसको क्या, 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 क्या करेंगे? ठीक है, तो ये हो गया ए की पावर ए, इसका सॉल्यूशन ये होगा। एक और लास्ट है, यही था, हम्म, बस यही था फाइनल। तो हो गया स्टूडेंट्स, ये सारे हैं। ठीक है, और देख लो, अगर ट्राई करो, अगर आपके, आपसे हो पाता है तो करो क्वेश्चंस, बाकी तो हम हैं सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में एक नए क्वेश्चंस के साथ। ठीक है, thank you very much and take care.